जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है नीति वचन की पुस्तक, उसका चौथा अध्याय और उसका तेरहवां वचन। वचन कहता है, शिक्षा को दृढ़ता से थामे रहे, उसे छोड़ न दे, उसकी रक्षा कर, क्योंकि वो तेरा जीवन है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। दोस्तों, परमेश्वर ने सृष्टि की रचना की, हमें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा। आदम के साथ सहभागिता की परमेश्वर ने अदन की वाटिका में आदम के साथ वो घूमा करता था। क्यों? ताकि वो अपना ज्ञान आदम तक पहुंचाए। उसने क्यों सृष्टि की रचना की, उसने क्यों हमें बनाया है, ये बात परमेश्वर हमको बताना चाहता है। इसलिए सदियों से नबियों के द्वारा, अपने चुने हुओं के द्वारा परमेश्वर अपनी बात हम तक पहुंचाता है ताकि हम उसके अनुसार अपने जीवन को चलाएं। वो ज्ञान जो श्रेष्ठ है, वो ज्ञान जो अद्भुत है, वो ज्ञान जो स्वर्गीय है, वो ज्ञान जो परमेश्वर का है, वो ज्ञान जो हमें जीवन देता है, हमें स्वास्थ्य देता है, हमें शक्ति और सामर्थ्य देता है, वो ज्ञान परमेश्वर चाहता है कि हमारे अंदर बस जाए ताकि हम संसार का ज्ञान ना ले पाए। इसलिए इसलिए Bible कहती है कि जब वो आपको चुनता है, Bible कहती है कि मां के गर्भ में उसने आपकी रचना की। वो मां के गर्भ से आपके साथ रहना चाहता है। वो जब आपकी हड्डियों को बना रहा था तब वो आपके साथ रहना चाहता है ताकि वो अपना ज्ञान आपके मन में डाले। इसलिए इसलिए Bible कहती है वचन भजन 127 का तीन के बच्चे परमेश्वर की ओर से दान है। कैसे दान है परमेश्वर की ओर से? क्योंकि परमेश्वर चाहता है आप अपने बच्चों को पहले स्वर्गीय ज्ञान दें, परमेश्वर का ज्ञान दें, उसके बाद आप संसार का ज्ञान दें। लेकिन जैसे ही बच्चा पैदा होता है, दुख की बात, हम उसे संसार का ज्ञान देना शुरू कर देते हैं और वो बच्चा संसार में खो जाता है। शैतान उसको अपना भोग पर लगाता है, संसार उसको अपने कब्जे में ले लेता है, शैतान उसको अपने कब्जे में ले लेता है और वो संसार और वो वो परमेश्वर से दूर हो जाता है। परमेश्वर ये नहीं चाहता है। इसलिए परमेश्वर ने यीशु मसीह को भेजा। इसलिए परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमें बताया कि वो क्या चाहता है। स्पष्ट रूप में यीशु मसीह ने हमें बताया कि हमें कैसे जीवन जीना है, हमें कैसे इस संसार में रहना है। इसलिए कलीसिया की स्थापना की गई। इसलिए Bible कहती है सभोपदेशक पांच का एक कि जब तुम परमेश्वर के वच भवन में आ जाए तो अपने कदमों की चौकसी करना और सुनने के लिए समीप जाना, अपेक्षा इसके कि तुम मूर्खों के समान बलिदान चढ़ाए, क्योंकि वे नहीं जानते कि वे बुरा करते हैं। हालेलुया। हमें मूर्खों की भांति कलीसिया में नहीं रहना है, चर्च में नहीं रहना है। हमें अपने मन को बनाना है, अपने मन को सचेत करना है, अपने कानों को परमेश्वर की ओर लगाना है ताकि संसार से हम कुछ ना सीखें। हम संसार से सीखे नहीं, लेकिन जो परमेश्वर ने हमें सिखाया है उस बात के द्वारा, उस वचन के द्वारा, उस शिक्षा के द्वारा हम संसार में रहें और विजय प्राप्त करें। हमारा हम विजयी हैं।
हम यीशु मसीह में विजयी हैं, लेकिन कब है? जब हम परमेश्वर के वचन के अनुसार इस संसार में चलेंगे। अगर कहीं भी परमेश्वर की शिक्षा हमारे जीवन में नहीं आएगी और हम संसार की शिक्षा के अनुसार अपने जीवन को बिताएंगे, अगर हम संसार की शिक्षा को लेकर चर्च जाएंगे, तो हम कलीसिया में हम परमेश्वर का आशीष नहीं पा पाएंगे, हम परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस नहीं कर पाएंगे, हम परमेश्वर के वचनों को समझ नहीं पाएंगे। इसलिए मेरे भाई, जब हम परमेश्वर के चरणों में आते हैं, परमेश्वर हमें चुनता है, तो हमारी आत्मा हमारे मन को पूरी तरीके से बदलता है, नया करता है, ताकि हम पूरे तरह से परमेश्वर के वचनों में अपना ध्यान लगाएं और परमेश्वर का आशीष पाएं, परमेश्वर की इच्छा को जानें, परमेश्वर की शिक्षा को ग्रहण करें, उसकी बुद्धि को अपने हृदय में लें, उसकी समझ के अनुसार चलें। यही परमेश्वर की इच्छा है और यही हमारी विजय का रहस्य है। इसलिए आज की सुबह मैं आप सबके लिए प्रार्थना करता हूं और खुद के लिए भी, ताकि परमेश्वर तेरा ज्ञान, तेरी बुद्धि, तेरी समझ हमेशा मेरे साथ रहे और तेरी उपस्थिति, तेरा आज्ञा, तेरी शिक्षा के साथ ही हम परमेश्वर तेरे चरणों में रहें और आशीष पाएं। यीशु मसीह के नाम से सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।